सरकार तो मोदी सरकार तो कह रही है कि हमने किसानों की जो आय वो दोगुनी कर दी है।
नहीं, दो गुनी नहीं, दो गुनी आई नहीं।
जी,
दो गुनी किसकी होगी? किसी की भी नहीं हुई।
2022 तक किसानों की आय दोगुनी करनी थी, क्या लग रहा है आपको, हुई है क्या?
नहीं हुई। और किसान तो मार दिया इन्होंने, कर्ज बंद कर दिया सभी किसान। कोई अपना बात को लको रखा, कोई ऐसी बात करे तो बात दूसरी, बाकी सब कर्ज बंद है। बुरा हाल है किसान का। यार झूठी सरकार है, झूठी तो झूठ तो चलो सब बोल ही रहे, पर यार तो इसका तो पता ही नहीं चल रहा है क्या कर है क्या। तो बहुत फरेबी सरकार है।
क्यों सरकार तो कह रही है कि हमने खाद पे सब्सिडी दी हुई है, बीज हम मुहैया करा रहे हैं, तमाम दावे किए जा रहे हैं।
आप देखिए इतने किसान यहाँ पर बैठे हैं, हो सकता है मैं झूठ बोलूं, बाकी जो किसान हैं, आप ये काफ़ी लोग बैठे हैं, आपने तो खेतों में से बुलाए हैं, ये कोई ऐसे नहीं कि आप कहीं से नहीं बुलाए हैं। किसान के लिए सरकार ने कुछ नहीं किया। अब आप देखिए उत्तर प्रदेश में 2017 में बीजेपी आई थी, पिछले पाँच वर्ष में जब चुनाव आए 2022 के तो इन्होंने 25 रुपये गन्ने पे बढ़ाया, और अब चुनाव हो गए 2022 का चुनाव, बीजेपी गवर्नमेंट आ गई, अब तक एक साल सरकार को बने हुए हो गया और साढ़े तीन महीने हो गए मिल चलते हुए, अब तक भाव घोषित क्यों नहीं किया? हम आपके माध्यम से, क्योंकि आप बता रहे हैं लाइव चल रहा है, हम सरकार के अगर प्रतिनिधि पूछ देख रहे हैं इस प्रोग्राम को, तो हम पूछना चाहते हैं कि इस किसान से आप क्यों दुश्मनी रखते हैं? जब वोट का टाइम आता है तो आप कहते हैं हम भाव बढ़ाएंगे, और जब आपकी सरकार बन जाती है और एक साल सरकार बने हुए अब तक आपने क्यों नहीं भाव बढ़ाया? इस खेती को कौन करना चाह रहा है जब इसमें कुछ बच नहीं रहा है?
ये, ये नौजवान किसान है, आप अंदाजा लगा सकते हैं अगर किसी नौजवान को कृषि को अपना पेशा मानना है, उसे जॉब की तरह लेना है तो उसकी क्या दिक्कतें हैं। कुछ और नौजवान हैं जो कुछ कहना चाहते हैं। ऑर्गेनिक खेती को लेकर आजकल बड़ा चीजें चल रही हैं, तो आपको लग रहा है कि उसको लेकर सरकार को कदम उठाने चाहिए, ड्रोन की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए, क्या कहते हैं आप?
ड्रोन की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल तो होना ही चाहिए, पर किसान को उसका उचित मूल्य तो मिले कम से कम। अगर किसान के बारे में अगर सरकार सोचती है तो ठीक है, आप अच्छी फैसिलिटी के बारे में सोचो, पर उसका एक उचित मूल्य तो दिलाओ हर हर हर, हर, हर खेती पर कम से कम। अब मान लिया गेहूँ की खेती है या सरसों की खेती है या गन्ने की खेती है, उस पर उचित मूल्य तो मिले। और आप हर चीज़ पे तो बढ़ा रहे हो, पर गन्ने पे और किसान की तरफ आप बिल्कुल भी नहीं देख रहे हो, तो ऐसा तो ठीक नहीं है ना।
लेकिन हम देखते हैं कि जब किसान आंदोलन हुआ था उसके ठीक बाद यूपी में इलेक्शन हुए थे, जिस सरकार के खिलाफ हुआ था वही सरकार चुनी, तो फर्क क्या है? आंदोलन, मांगे और ये वोट, ये, ये सब तब-, तब्दील क्यों हो जा रहा है?
ये मैं ये मैं बताना चाहता हूँ आपको, ये चुनाव हिंदू मुसलमान पे ला देते हैं। ये बात जब चुनाव आते हैं ना, इन्हें हिंदू याद आ जाते हैं, फिर ये किसान भूल जाते हैं, और किसान भी।
बैलेट, बैलेट पे चुनाव करा तो पता चल जाएगा, बैलेट पे कराओ ना भाई। कोई न्यूज़ चैनल दिखाता है जब ये ईवीएम है कूड़े में पड़ी मिलती है, कितनी सेंसिटिव चीज़ है ईवीएम, मिलती है कूड़े में पड़ी हुई, आज बरेली में मिल रही है, आज कहीं मिल रही है। अगर जो इतनी सुरक्षा में रहने वाली चीज़ है, जब वो ऐसे रोडों पे मिलेगी, ट्रकों में भरी हुई मिलेगी, तो आप क्या विश्वसनीय?
मोदी जी तो कह रहे थे कि किसानों का दिल रखने के लिए उन्होंने तीनों कृषि कानून वापस ले लिए।
वापस तो ले लिए, लेकिन मोदी जी ने ये भी कहा था हम एमएसपी देंगे, एमएसपी गारंटी देंगे, दी। हमें दोबारा धरने पे बैठना पड़ा जीआईसी मैदान पर।
ऐसी ऐसी कौन सी चीज़ है? गन्ने का रेट है, हमारी जो पर्ची आती है उस पर कोई रेट नहीं है। सब हर चीज़ पे आप तेल का पैकेट होगा, आटे का होगा, दाल का होगा, सब पे रेट डले हुए।
अजी छह महीने हो गए।
हमारी गन्ने की पर्ची पर रेट ही डला हुआ नहीं है। है कोई किसान कोई चीज़ ऐसी जी हमें यही नहीं पता हम अपनी चीज़ किस रेट में दे रहे हैं। बिजली फ्री बोली थी इन्होंने चुनाव के टाइम में, बिजली पर रेट बढ़ा दिए। आज ही यूपी गवर्नमेंट ने रोडवेज का किराया बढ़ाया पच्चीस पैसे किलोमीटर। पता है किसी किसान को? उससे किसान का ही तो नुकसान है, बताओ।
ठीक है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये मुजफ्फरनगर के किसानों का दर्द है। ये चौपाल हमने लगाई हुई है, लगातार एक घंटे तक ये चौपाल लगी हुई है। इनसे और मांगे जानेंगे क्या इनकी और समस्याएं हैं, क्या इनका दर्द है। लेकिन अब आपको।